अगर लंबे Podcast अच्छे नहीं लगते ना तो छोटे छोटे क्लिप्स आपके लिए हम लेकर आए हैं। ये है TRS clips Hindi. Subscribe. Sir, आपका टेन्योर पैरा SF के साथ भी रहा है और फिर आपने NSG के साथ भी काम किया। तो पहले तो मैं ये पूछना चाहूँगा कि वो स्विच हुई कैसे, क्योंकि बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जिन्हें दोनों का एक्सपीरियंस होता है। ये बात सच है?
यस।
ओके।
मतलब ऐसा है कि एक इलीट फोर्स ये भी है और दोनों का टास्किंग अलग अलग है। तो मतलब जब इसको रेज किया कमांडरों ने, पतो, पता है सबको पता है किसने रेज किया, कब हुआ, क्या है। एटी फोर में हुआ, इंदिरा के बाद हुआ था, इंदिरा गांधी के मरने के बाद हुआ था। तो मतलब इसका एक्चुअली इंटरनल जो एंटी टेररिस्ट है और एंटी हाईजैक, उसके बरखिलाफ, एयर हाईजैक और एंटी टेररिस्ट, उसके बरखिलाफ इन्होंने इसको खड़ी किया। तो इसको खड़ी करने के बाद प्रॉब्लम ये आई कि इसमें काम करने के लिए स्पेशल बंदे कहाँ से आएंगे, फोर्स, स्पेशल फोर्स के बंदे कहाँ से आएंगे। तो फिर इन्होंने जो भी इन्फेंट्री बटालियन थी उसमें से डेपुटेशन के, के तौर पे इन्होंने बुलाया, यारी के तौर पे बुलाया। तो फिर मतलब पहले इन्फेंट्री मतलब जो पैरा वगैरह के हैं, काफ़ी सेवेंटी एटी परसेंट जनरेशन थी जो कि आते थे। तो ऐसे करके फिर इन्फेंट्री कोर, फिर मतलब हर उससे बंदे आने लगे।
जी।
तो फिर इस तरह से करके इसको ऑर्गेनाइज कर दिया। फिर C R P, B S F जो पैरामिलिट्री फोर्स है उसके भी बंदे आने लगे। तो इस तरह से करके NSG, तो NSG में भी दो पार्ट बना दिया, एक S A G special action group और एक S R G special ranger group, जो कि प्रोटेक्शन, जो वी आई पी प्रोटेक्शन वगैरह प्रोवाइड करते हैं। तो बेसिकली मतलब हमारे पैरा जो मिलिट्री है उसके बंदे होते हैं, और जो स्पेशल एक्शन ग्रुप है एस ए जी है उसके आर्मड फोर्स के, आर्मी के बंदे हैं, उसमें भी स्पेशल फोर्स वगैरह के ज़्यादा बंदे हैं।
जी।
तो बेसिकली इस तरह से इसको ऑर्गेनाइज किया और इसके टास्क भी अलग-अलग हैं।
हम्म। NSG की खासियत क्या होती है? NSG के जो कमांडोज होते हैं उनमें ऐसी क्या अलग चीज़ होती है कि वो NSG के पार्ट बन जाते हैं?
देखिए, इसकी खासियत यही है कि ये जो इसका टास्क है, मतलब close battle, C Q C, close battle जो लड़ाई करते हैं, सी क्यू बी या आ, तो उसमें नहीं, सी क्यू बी मतलब क्लोज बैटल जो है कंटेक्ट, तो वो उसके लिए इनको Training उस टाइप का दिया गया कि अगर कोई हमारा वीआईपी एंटी टेररिस्ट कोई ले जा कर के हाईजैक करके किसी रूम में रख दिया, होटल में रख दिया या कहीं भी हाईजैक कर लिया, तो क्लोज combat कैसे, हम कैसे लड़ाई लड़ेंगे, गुत्थम गुत्था की लड़ाई हम उसके साथ कैसे लड़ेंगे, रूम इंटरवेंशन करना है, इसके अंदर वीआईपी कोई हाईजैक है, कोई टेररिस्ट दस लोगों को हाईजैक करके रखा है, तो इसके अंदर हम एंट्री करेंगे, कैसे उसके साथ हम उसको न्यूट्रलाइज करेंगे।
क्लोज क्वार्टर्स combat. ओके।
तो उस टाइप की Training दी गई, उस टाइप का उनको मतलब पूरा ऑर्गेनाइज किया गया, वेपन उनको मुहैया कराया गया और उसी टाइप की Training दे करके उनको वो किया गया। तो उसमें जो क्लोज combat है, तो क्लोज combat में सीधे सीधे आमने सामने फाइट होती है। मतलब बंदा टेररिस्ट भी है अंदर, हाईजैक भी है, हाईजैक वो अपना वीआईपी भी है, अ, मतलब उसको बचाना है, टेररिस्ट को न्यूट्रलाइज करना है, तो क्लोज पाँच मीटर के रेडियस में फाइट हो गई। तो उसके अकॉर्डिंग उनकी जो एक्यूरेसी होती है फायर, वो उनकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, वेपन अच्छे होने चाहिए, अ, उनके अंदर उसको मतलब आइडेंटिफिकेशन कि हम कैसे वीआईपी को आइडेंटिफाई करेंगे, उसको उसको हम निकालना है, हमको रिस्क्यू भी करना है। मेन हमारा प्रायोरिटी है कि वीआईपी को विदाउट नुकसान और टेररिस्ट को न्यूट्रलाइज करना। तो उसको कैलिबर, उस कमांडो का बहुत अव्वल दर्जे का कैलिबर होना चाहिए कि वीआईपी को आइडेंटिफाई करना, निकालना और टेररिस्ट को न्यूट्रलाइज करना।
हम्म।
हमारे को भी फायर, वो भी तो फायर करेगा, वो तो चुपचाप बैठा नहीं है वीआईपी को लगा के, वो भी फायर करेगा, उसके भी सौ डिमांड है, दस लोगों को हाईजैक कर रखा है। तो मतलब इतना चैलेंज है कि उसके लिए एक कमांडो को उस ढंग से माइंडली तौर पर प्रिपेयर कराना, उसको फायरिंग में निपुणता लाना, फायरिंग स्किल इतना डेवलप करना, बहुत सारी चीज़ें हैं। उसके अकॉर्डिंग उसको वो तब जा कर के वो एक परिपक्व कमांडो होता है। और बाकी जो फोर्सेज हैं उसके अकॉर्डिंग एक अलग थलग उसके अंदर स्किल होता है।
TRS clips हिंदी के इस क्लिप देखने के लिए थैंक यू दोस्तों, लव टू यू ऑल। नीचे हमने लिंक किया है इस पूरे के पूरे Podcast को, यानी पूरे एपिसोड को, उसके नीचे हमने लिंक किया है एक ऐसी प्लेलिस्ट को जिसे देखकर आपको बहुत मजा आएगा।